किसी गाउं में एक बुढ़ा विक्ती अपने बेटे और बहु के साथ रहता था, परिवार संपन्न था, किसी तरह की कोई परिसानी नहीं थी, बुढ़ा बाप जो किसी समय अच्छा खास नौजवान था, आज बुढ़ापे से हार गया था, चलते समय लड़कराता था, साम को खाना खाते समय पूरा परिवार एक साथ टेबल पर बैठकर खाना खाता था, एक दिन ऐसे ही साम को जब सारे लोग खाना खाने बैठे बेटा आफिस से आया था, रोब जादा थी, जो जल्दी से खाना खाने बैठ गया, और साथ में बहु और उसका एक बेटा भी लगे बोडे हाथ हैं जैसे ही ांधाने को हुए ठाली हासने छिटक गई थोड़ी डाल टेवल पर गिर गई बहु पीटे ने घृणा देश्टी से पृता की ओर देखा और फिर से अपना खाने में लग गए, बोड़े पिता ने जैसे भी अपने इलाते हाथों से खाना खाना सुरू किया, तो खाना कभी कपड़ों पर गिरता, कभी जमीन पर, बहु चुलाते हुए कहा, हे राम, कितनी गंदी तरह से खाते हैं, मन करता ही इनकी थाली किस अलग कोने में लगवा देते हैं, बेटे ने भी ऐसे सिर हिलाया जैसे पतनी की बात से सहमत हो, उनका बेटा यह सब महसूमियत से देख रहा था, अगले दिन पिता की धाली को स्टेवल से हटा करे, कोने में लगवा दी गई पिता, की डबडबाती आंके सब कुछ देखते हुए भी कुछ बोल नहीं पा रही थी, बुड़ा पिता रोज की तरह खाना खाने लगा, खाना कभी इधर गिरता, कभी उधर गिरता, बच्चा अपना खाना छोड़कर लगा तरफ में दादा की तरफ देख रहा था, मा ने पूछा, क्या हुआ बेटा तुम दादाजी क तरफ क्या देख रहे हो, और खाना क्योंने खा रहे हो, बच्चा बड़ी मसुमित से बोला, मा मैं सीख रहा हूँ, क्लिव रिटाओं के सांथ कैसा बेभार करना चाहिए, जब मैं बड़ा हो जाओंगा, और आप लोग बूड़े हो जाओगे, तो मैं भी आपको इसी तरह कौने में खाना खिलाया करूंगा, बच्चे के मौह से ऐसा सुनते ही बेटे और बहुत दोनों काप उते, सायद बच्चे की बात उनके मन में बैठ गए थी, क्योंकि बच्चे ने महसुमित के साथ एक बहुत बड़ा सबब दोनों को दिया था, बेटे ने जल्दी से आग कोई तकलीफ ना हो, इस कहानी से सिच्च मिलती है कि माबाप इस दुनिया की सबसे बड़ी पूंजी है, आप समाज में कितनी भी इज्जत कमा लें या कितनी भी धनी कठा कर लें, लेकिन माबाप से बड़ा धन इस दुनिया में कोई नहीं है,